जन जन को समर्थ बनाने वाला बजेट है इस बजेट से गरीब को बल मिलेगा युवा को बहतर कल मिलेगा इस बजेट के माध्यम से मध्यमबर को प्रगती मिलेगी विकास की रप्तार को गती मिलेगी इस बजेट से टैक्स व्यवस्था का सदर करना होगा इन्फास्ट्रक्चर का आधुनी करना होगा ये बजेट उद्यम और उद्यमियों को मजबुत बनाएगा देश के विकास में महिलाओं की भागिदारी को और बढ़ाएगा ये बजेट सिक्षा को बहतर बनाएगा आर्टिफिशल इंटेलिजेंस और स्पेस रिसर्च के लाब को लोगों के बीच पहुँचाएगा आम नागरिक के लिए ईज अफ लिविंग भी है और साथ ही गाव और गरीब का कल्यान भी है ये बजेट एक ग्रीन बजेट है जिसमें परियावरान, इलेक्ट्रिक मोबिलिटी, सोलार सेक्टर पर विशेश बल दिया गया है पिछले पांच साल में देश निराकचा के बातावरन को पीछे छोड़ चुका है उस बातावरन से भार निकल गया है अज देश उम्मीदों से भरा हुआ है आत्म विश्वास से भरा हुआ है बिजली, गैस, शड़क, गंदकी, प्रस्ट्राचार, वी आईपी कल्चर अनेक अनेक कठिनाईयां सामान ने मानवी को अपने हक के लिए जद्दों जहाद की जिन्दगी याने एक प्रकर से खुद से उसको जूजना पड़ता था उसको कम करने के लिए हमने लगाता प्रयास किये हैं सफलता भी मिली है आज लोगों के जीवन में नई आकांच्छाएं और खूप सारी अपेक्षाएं यह बजेट देश को विश्वाद दे रहा है कि इन्हें पूरा किया जा सकता है यह विश्वाद दे रहा है कि दिशा सही है प्रोसेस ठीक है गति सही है और इसलिए लक्ष पर पहुंचना भी निश्चित है यह बजेट आशा विश्वार और आकांच्छा का बजेट है यह बजेट 21 सदी के भारत की अपेक्षाओं को पूरा करने और न्यू इंडिया के निर्मान में एक एहम कड़ी साबित होगा यह बजेट वर्द 2022 यानि आजादी के 75 वर्ष से जुड़े संकल्पों को पूरा करने में देश का मार्ग निर्धारन करेगा पिछले पांच वर्ष हमारी सरकार ने गरीब, किसाम, दलित, पीडित, सोशित, बंचित को ससक्त करने में एमपावर करने के लिए अनेक भीत कदम उठाए अब अगले पांच वर्षों में यही एमपावर्मेंट उन्हें देश के विकास का पावर हाउस बनाएगा पांच ट्रिलियन डॉलर एकोनमी यानि की पांच लाग करोड डॉलर की अर्थे ववस्ता के सपनों को पूरा करने की उर्जा देश को इसी पावर हाउस से मिलेगी बजेट में क्रिसी छेत्रे में स्ट्रक्शल रिफार्म के लिए नई योजनाओं का एलान किया गया है पीएम किसान सम्मान निजी के माध्यम से किसानों को सीधे लगभग 87,000 करोड 87,000 करोड रुपिय का ट्रांस्पर हो या 10,000 से ज़्यादा फार्मर प्रोडूसर और नेशन एप्पी ओ का संकल मच्वारों के लिए प्रधान मंत्री मत्स्य संपदा योजना हो या नेशनल वेरहाउसिंग ग्रीड की स्थापना ये योजना है वर्स 2022 तक किसानों की आए दो गुनी करने में प्रभावी भूमी का निभाएगी ग्रामी नर्थेववास्था में निवेश बढ़ाने से गाउं में ही रोजगार के नए अवसर भी बढ़ेंगे जन शक्ति के बिना जल संचय संभव नहीं है जल संचय जन अंदोलन की भावना से ही हो सकता है इस बजेट में वर्तमान ही नहीं भावी पीडी की चिंता साप साप नजर आती है स्वच्छ भारत मिशन की तरह हर गर जल का अभ्यान देश को जल संकर से निपटने के लिए पूरी तरह सक्षम बनाएगा बजेट में लिए गए फैसले अगले दसक की निव मजबूत करने के साथ ही नव जबानों के लिए नई संभावनाओं के द्वार खोलेंगे ये बजेट आपकी अपेक्षाओं का आपके सपनों का आपके संकल्पों का भारत बनाने की दिशा में एक अइतिहासिक कदम है मैं कल काशी में इस विशेपर विस्तार से बात्चित करने वागा हूँ लेकिन आज मैं फिलहाल फिर एक बार वित्नमंत्री और उनकी पूरी टीम को बहुत-बहुत बधाई देता हूँ और भारत के समी नागरीकों को उजवल भविश के लिए अनेक अनेक शुबकामनाई देता हूँ बहुत-बहुत धन्यवाद सब्सक्राइब बारत की बारत की अनेक खच टीम एड है